हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
यदि आप संघ लोक सेवा आयोग के स्टूडेंट हैं तो भी, और यदि आप राज्य लोक सेवा आयोग के स्टूडेंट हैं तो भी, आपके सिलेबस में एक पार्ट होता है ब्रह्मांड, और इसमें पढ़ाया जाता है, आपको ज्ञान कराया जाता है कि एक्चुअल में हमारे ब्रह्मांड का जन्म कैसे हुआ, हमारे ब्रह्मांड में हमारी पृथ्वी कहां पर अकर करती है, हमारी पृथ्वी का एक सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक उपग्रह है जिसको हम चंद्रमा का नाम देते हैं, इस चंद्रमा का जन्म कैसे हुआ। तो प्रायः यह समझा जाता है, जरा ध्यान से सुनिएगा, कि जो चंद्रमा है ये पृथ्वी से ही निकलकर अलग हुआ है, परंतु इस तथ्य को जरा ध्यान से सुने, मैं यहां आपके मन में कुछ डाउट्स इसमें आ सकते हैं, मैं पहले ही बता दूं। कारण यह है कि एक ऐसी theory है जिसके बारे में अभी तक आंसर नहीं दिया गया है। कई लोग इसको सत्य मानते हैं, कई लोग इसको असत्य मानते हैं। जैसे पृथ्वी पर जीवन के उद्भव को जब आप समझने का प्रयास करते हैं तो वहां पर सबसे पहले एक theory आती है कि पृथ्वी पर महासागरों का निर्माण कैसे हुआ। इन्हीं महासागरों में ऑक्सीजन यानी कि जिसको हम O2 का नाम देते हैं, ये आई, और फिर इसी O2 के आधार पर जो मानव समाज है इसकी उत्पत्ति का एक क्रम चालू हुआ, यानी कि सबसे पहले महासागरों का जन्म हुआ। तो कुछ भूगोल वेत्ताओं का यह कहना होता है कि भाई एक्चुअल में महासागरों का जन्म कैसे हुआ, तो महासागर एक्चुअल में आए कहां, तो एक theory निकल कर आती है जो कहती है कि भाई हमारा अंतरिक्ष कितना बड़ा है ये आप जानते हैं, हमारी और विज्ञान की सोच से ये परे है। तो पूरे अंतरिक्ष में जो क्यूपर बेल्ट वाला स्थान है, यानी कि जो हमारा सौर मंडल है कि भाई यहां पर आपको दिखाई देता है सूर्य, सूर्य के पश्चात यहां पर बुध, शुक्र, पृथ्वी है ना, ऐसे चलते हुए जब आप अरुण और वरुण के पास पहुंचते हैं तो वर्तमान में जो आठ ग्रह हैं हम इन्हीं आठ को शामिल करते हैं। इसके बाद वाला जो भी स्थान है अंतरिक्ष में तो उसको आप नाम देते हैं क्यूपर बेल्ट का। और पृथ्वी पर जिस प्रकार का गुरुत्वाकर्षण बल है, इस, इसी प्रकार का गुरुत्वाकर्षण बल आपको अन्य ग्रहों पर भी मौजूद दिखाई देगा, यानी कि थर्ड नंबर की हमारी अर्थ है, तो जिस प्रकार हमारी अर्थ पर ग्रेविटेशनल फोर्स है, ऐसा ही हो सकता है कि भाई अन्य ग्रहों पर भी हो, हमें मालूम नहीं है, परंतु हो सकता है कि हो, बिल्कुल हो सकता है। तो ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण भी हो सकता है कि चंद्रमा का जन्म हुआ हो, यह बात एक नई theory में प्रमाणित हो रही है। अब यहीं पर रुक जाइए, जरा ध्यान से सुनिएगा वर्तमान theory क्या है। वर्तमान theory यह है कि भाई यह है हमारी पृथ्वी। अब पूरे अंतरिक्ष में हमारी पृथ्वी ही तो नहीं है ना जो घूम रही है या फिर जो सूर्य की परिक्रमा कर रही है, ऐसे कई और पिंड हैं। जैसे हमारे सौरमंडल में ये आठ ग्रह हैं, तो ऐसे कितने सौरमंडल हमारी आकाशगंगा में हैं और ऐसी कितनी आकाशगंगाएं हमारे पूरे अंतरिक्ष में हैं। तो भाई अंतरिक्ष में और भी कई पिंड हो सकते हैं। तो कालांतर में कहा जाता है कि पृथ्वी से कोई पिंड आकर टकराया होगा और इसके टकराने के कारण पृथ्वी से एक पार्ट टूटकर अलग हुआ होगा, जो कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण एरिया में, ग्रेविटेशनल एरिया में ही रह गया और ये चक्कर लगाने लगा पृथ्वी के, और ये बना बाद में क्या, मून। ये बात कही जाती है थ्योरीज में, परंतु इस theory को नकारा जाता है। इस theory को आए हुए लगभग 40 साल हुए हैं और 40 साल से यही theory मान्य है कि भाई चंद्रमा का जन्म ऐसे हुआ। अब हम कैसे बता पा रहे हैं कि चंद्रमा का जन्म ऐसे हुआ? तो जब ये theory आई थी तो इसका कुछ नेगेटिव प्रमाण भी आया था कि भाई यदि चंद्रमा का जन्म पृथ्वी से ही हुआ है तो चंद्रमा पर जो मृदा विद्यमान है, जो चट्टानी पिंड विद्यमान है, इनमें और पृथ्वी पर पाई जाने वाली मृदा में और चट्टानी पिंडों में समानता होनी चाहिए। तो 40 साल पहले जब इसका अध्ययन किया गया, जब यह theory दी गई, तो 1984 के समथिंग 1969 में अपोलो मिशन आया था और अपोलो मिशन जब सक्सेसफुल रहा था तो यहां पर चंद्रमा से कुछ मृदा और कुछ चट्टानें लाई गई थी जिनका 1984 तक अध्ययन किया गया और 1940, 1984 तक, 1984 तक हुए अध्ययनों से यह ज्ञात हुआ कि भाई इसकी मृदा और पृथ्वी पर पाई जाने वाली मृदा और चट्टानी पिंडों में कुछ समानता, 100% नहीं परंतु कुछ समानता अवश्य विद्यमान दिखाई देती है। और इन समानताओं के आधार पर यह डिक्लेरेशन किया जा रहा था कि हो ना हो यह पृथ्वी का एक टुकड़ा हो सकता है, एक टुकड़ा हो सकता है ये, और इसी के आधार पर महासागरों के बनने की प्रक्रिया को प्रस्तुत किया गया था। यह था हमारा ओल्ड theory, इसके बारे, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया। अब याद रखें, इसको नकारते हुए वर्तमान परिदृश्य में यह न्यूज है कि भाई अध्ययनों से पता चलता है कि चंद्रमा पृथ्वी में अंतरिक्ष, वर्तमान अध्ययनों से पता चलता है कि भाई यहां चंद्रमा को पृथ्वी ने अंतरिक्ष से अपनी ओर खींचा है, यानी कि अपने ग्रेविटेशनल एरिया में लाया है, उसका जन्म पृथ्वी ने नहीं किया। क्या है ये अध्ययन? तो ये पूरी पूरी कहानी लिखी हुई है। यदि आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो भाई geography by Abhishek Kumar Telegram channel पर आप इसको अवश्य डाउनलोड कर सकते हैं, परंतु इसको इजी मैनर में, बिल्कुल इजी से इजी मैनर में बताना मेरा फर्ज है, तो मैं इसको इजी मैनर में बता रहा हूं। यदि आपको ये लैंग्वेज समझ में आए तो अवश्य आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। हाँ, यदि आप इस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं लेटेस्ट अपडेट आपको देते रहता हूं और समय समय पर जो वीडियोस आती रहती है उनका लिंक भी मैं यहाँ पर प्रोवाइड करते रहता हूं। यदि आपको कोई समस्या है कि भाई बैच कैसे ज्वाइन करना है या फिर किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, मेनली ज्योग्राफी से रिलेटेड, तो आप यहाँ पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ज्योग्राफी से रिलेटेड। Is that clear? तो यहाँ पर अब याद रखिएगा कि भाई ये क्या क्या है। तो अपोलो मिशन जो हुआ था ये 1969 में हुआ था और 1972 के बीच जब चांद से अंतरिक्ष यात्री वापस आए थे तो लगभग 800 पाउंड से अधिक चांद की चट्टानें और मिट्टी अपने साथ लेकर आए थे। Is that clear? अब यहां पर याद रखो कि जो हमारा सौर मंडल है, इस सौर मंडल के लगभग 60 मिलियन ईयर बाद कहा जाता है कि चंद्रमा का जन्म हुआ और 1984 में एक सम्मेलन हुआ था जिसको नाम दिया जाता है कोना सम्मेलन, और इसमें पूरे विश्व के जो साइंटिस्ट थे वो एकत्र हुए थे और इन्होंने यह बात कही थी कि भाई चंद्रमा का जन्म पृथ्वी से किसी पिंड के टकराने के कारण हुआ है, यानी कि ये पृथ्वी का ही भाग है। तो ये वह प्रूफ है जिसके आधार पर मैंने यह बात कही कि भाई चंद्रमा पृथ्वी का ही भाग था, ऐसा अभी भी माना जाता है और माना जाता था। परंतु वर्तमान दावा यह किया जा रहा है, वर्तमान में यह बोला जा रहा है कि सर ऐसा भी हो सकता है कि पूरे ब्रह्मांड में, पूरे ब्रह्मांड में कई ऐसे क्षेत्र हों जहां पर कई चट्टानी पिंड स्वतंत्र अवस्था में मौजूद हों, यानी कि वो किसकी परिक्रमा कर रहे हैं नहीं पता, स्वतंत्र अवस्था में मौजूद है। क्योंकि हम अपने सौर मंडल पर रहकर ये बातें कर रहे हैं, that is why हम मान लेते हैं कि भाई ये सौर मंडल में सूर्य की परिक्रमा ये कर रहे हैं। यानी कि यहां पर जो मैंने आपको प्रोसेस बताई कि भाई अरुण वरुण है, इनके बाद वाला जितना भी एरिया आएगा उसको क्यूपर बेल्ट का नाम दिया जाएगा। इस क्यूपर बेल्ट में ही कुछ चट्टानी पिंड हैं जो स्वतंत्र अवस्था में मौजूद है। अब कई बार यह होता है कि ये स्वतंत्र अवस्था में घूमते हुए, विचरण करते हुए किसी ग्रह के ग्रेविटेशनल एरिया में आ जाते हैं, और जब ये किसी ग्रह के ग्रेविटेशनल एरिया में आ गए तो इसका परिणाम यह हुआ कि भाई कुछ को यह पृथ्वी, कोई सा भी ग्रह हो सकता है, चूंकि हम पृथ्वी निवासी हैं इसलिए पृथ्वी, यहां पर पृथ्वी इन ग्रहों को अपनी ओर, इन पिंडों को अपनी ओर आकर्षित करे, कुछ होंगे कुछ नहीं होंगे। अब जो हो जाएंगे या तो वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में फंसकर रह जाएंगे, और जो कुछ समय के लिए फंसे तो ये लघु पिंड कहलाएंगे, और जो दीर्घ काल के लिए फंस गए ये दीर्घ पिंड कहलाएंगे। अब यहां पर याद रखूं कि जैसे मैंने दूसरे चांद के लिए कोई एक वीडियो बना रखी है यहां पर, यदि आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं, वहां पर भी मैंने ये बात समझाई थी कि किस प्रकार से पृथ्वी को दूसरा चांद मिलने वाला है। उसमें भी यही बात है भाई कि यह पृथ्वी के ग्रेविटेशनल एरिया में फंसकर रह जाएगा। यदि आप उसको देखना चाहते हैं तो कल ही यह वीडियो अपलोड हुई है, इसको आप जाकर अवश्य देखें, वो भी इंफॉर्मेटिव है आपके लिए। तो जरा सुनिएगा कि ऐसा ही कुछ हो रहा है कि क्यूपर बेल्ट से पिंड आ रहे हैं, ये स्वतंत्र अवस्था में विचरण कर रहे हैं। हुआ यह होगा कि ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में फंस गए होंगे और ऐसे दो पिंड होंगे, और इन दो पिंडों को सामान्य भाषा में कहा जाता है बाइनरी, है ना। और ऐसे कई बाइनरी इस क्षेत्र में मौजूद हैं, यानी कि क्यूपर बेल्ट वाले एरिया में मौजूद है। अब ये जो बाइनरी आए थे, दो बाइनरी आए थे, इनमें से एक बाइनरी पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर चला गया और एक बाइनरी पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में फंस कर रह गया, और उसी एक बाइनरी को आज हम मून का नाम दे रहे हैं, जो कि पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है। ठीक है, यह है एक सामान्य सी theory, ये इसमें बताया गया है। अब इसको थोड़ा सा यदि आपको टिपिकल लैंग्वेज में समझना हो तो देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्या क्या है मैं बता देता हूं कि भाई एक दो नाम इंपॉर्टेंट है यहां पर, जैसे कि पेन स्टेट बहरेड में एक खगोल विज्ञान और बेसिकली खगोल भौतिकी के प्रोफेसर हैं जिनका नाम है डैरिन विलियम्स। और फिर यहां पर एक और नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है जिसको कहा, क्या नाम है इनका, हाँ, माइकल जुगर, है ना। ये दो साइंटिस्ट हैं, इन्होंने मिलकर यह रिसर्च की है और इन्होंने यह डिक्लेरेशन दिया है, जिसमें से विलियम्स का स्टेटमेंट यह है कि चंद्रमा पृथ्वी की भूमध्य रेखा की तुलना में सूर्य के अधिक समीप है। बिल्कुल इसको याद रखिएगा, किसने कहा है, विलियम्स ने कहा है। ये केवल और केवल स्टेटमेंट के फॉर्म में हो सकता है भाई, पूछ ले तो इस परिप्रेक्ष्य में आपको याद रखना है। और फिर इसके बाद यह पूरा पूरा सिद्धांत प्रस्तुत किया गया है। इसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, मेरा पढ़ना अच्छा नहीं हुआ कि मैं वीडियो में लाइन बाय लाइन पढ़ दिया, मैंने इसको बहुत ही ईजी मैनर में आपको समझा दिया। हाँ, आंसर राइटिंग के कंटेक्स्ट में आप इसको अवश्य लिख सकते हैं, और जब आप प्री देने जाएं तो ऐसे कंटेक्स्ट को एक बार आप रिवाइज जरूर करने, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आने की पर्याप्त संभावना होती है। आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि चंद्रमा के निर्माण के संबंध में नए प्रमाण किस वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं, या फिर नए प्रमाण क्या है कि चंद्रमा के निर्माण की नई theory क्या आने वाली है। तो आपको इन सब चीजों से अवश्य अवगत होना चाहिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है भाई कि यहां पर ये जो अध्ययन किए गए हैं, यानी कि विलियम्स के द्वारा और जुगर के द्वारा, इन्होंने बताया कि भाई ये हम केवल मनगढ़ंत कहानियां नहीं कह रहे हैं, ये मनगढ़ंत कहानियां नहीं है, हमने अध्ययनों से पता किया है कि जो नेपच्यून है यानी कि हमारा वरुण ग्रह है ना, इसका एक चंद्रमा है जिसको नाम दिया जाता है ट्राइटन। ठीक है, ट्राइटन को भी क्यूपर बेल्ट में से खींचा गया था और जहां पर कई सारे बाइनरी मौजूद हैं, तो ट्राइटन का एग्जाम्पल देकर आप इसको समझ सकते हैं। Is that clear? ये थी चंद्रमा के बनने पर एक न्यूज। परंतु याद रखें अब यहां पर दो थ्योरीज आपको पढ़नी होती हैं, जब जहां पर भी आपके जीएस के नोट्स बने हो, जहां पर भी आप ब्रह्मांड का अध्ययन करते हैं और बेसिकली यह अध्ययन करते हैं कि चंद्रमा का निर्माण कैसे हुआ, तो वहां पर एक शॉर्ट नोट के फॉर्म में आप यह भी अप्लाई करिएगा कि अभी एक नई रिसर्च हुई है, है ना, और रिसर्च में यह पाया गया है जो पूरा का पूरा, जो पूरी की पूरी theory मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत की, इसको बहुत ही सिंपल मैनर में आप अपने नोट्स में नोट डाउन कर सकते हैं। और यदि किसी भी प्रकार का कोई डाउट होता है तो ज्योग्राफी बाय अभिषेक कुमार पर आप कांटेक्ट तो कर ही सकते हैं। पश्चात इसके एक महत्वपूर्ण बात यह है कि भाई StudyIQ IAS हिंदी ने अपने प्लेटफॉर्म पर, पश्चात इसके एक इंपॉर्टेंट न्यूज ये है भाई कि StudyIQ IAS हिंदी ने अपने प्लेटफॉर्म पर पे टू आई बैचेस जो लॉन्च किए हैं 2025, जिनका भी टारगेट है उनके लिए ये लास्ट बैच है, यानी कि इसके बाद 2025 के अभ्यर्थियों के लिए बैचेस अवेलेबल नहीं किए जाएंगे। हो सकता है कि भाई आप लेट हो गए हो जाएं, तो यदि आपका 2025 टारगेट है तो आप इन बैचेस का पार्ट बन सकते हैं। चूंकि ये अंतिम बैच है और सितंबर बोनांजा सेल भी यहाँ पर अवेलेबल है, दैट इज वाई ये प्रतिज्ञा, हाँ दैट इज वाई ये बैचेस आपको ए के बी लाइव कोड के साथ बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में प्रोवाइड कराए जाएंगे। याद रखिएगा ये प्रतिज्ञा प्लस बैच है, यानी कि जब आप प्री क्वालिफाई करेंगे तो प्री क्वालिफाई किए जाने पर आपकी 100% फीस रिफंड की जाएगी। इसके अलावा जो भी आपको एक सप्ताह में बढ़ाया गया है उसका टेस्ट होता है यहां पर वीकली, यानी कि हर रविवार आपका टेस्ट लिया जाता है और यदि इस टेस्ट में आप फर्स्ट रैंक हासिल करते हैं तो आपको प्रति माह प्रति हफ्ते ग्यारह हजार रुपए जीतने तक का मौका मिल सकता है। यानी कि स्टडी के साथ एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि मोटिवेशन भी आपको मिलेगा। यदि आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें, वहां पर 2025 के लिए लिंक होगा, उसको एक बार ध्यान से देखिएगा। क्लिक करेंगे तो आप वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। बाय नाउ पर क्लिक कर कर आप कूपन कोड का इस्तेमाल करें, डायरेक्टली आप बाय ना करें। Is that clear? और कूपन कोड है ए के बी लाइव। मिलते हैं किसी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में आने वाले समय में। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.